हेलो एवरीवन, उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग स्वस्थ हैं। एक इंपॉर्टेंट अपडेट आप सभी एस्पिरेंट्स के लिए, DSSSB की नई वैकेंसी रिलीज हुई है जिसमें टोटल 1499 वैकेंसी है और आप आज से अप्लाई कर सकते हैं। इसलिए थोड़ी बहुत चीज़ें जो इस एग्जाम के बारे में पता होनी चाहिए वो बता दूंगा आपको, ठीक है। आपको लगे आपके लिए सुटेबल है तो आप ज़रूर फिल कर सकते हैं। दूसरी चीज़, सिलेक्शन पोस्ट का जो नोटिफिकेशन निकला हुआ था, लास्ट डेट थी 18 मार्च, इसकी डेट एक्सटेंड कर दी गई है। आप 26 मार्च तक फॉर्म को फिल कर पाएंगे, ठीक है। उसमें कुछ पोस्ट की एलिजिबिलिटी चेंज की गई है, वो बात करेंगे। ऑल्दो कहा यह गया है कि कुछ पोस्ट की एलिजिबिलिटी चेंज हुई है, हमने इसलिए डेट बढ़ा दी, बट मेरा जो मानना है ये है कि एसएससी की नई वेबसाइट थी, काफ़ी लोगों को फॉर्म भरने में दिक्कत आ रही थी, लगातार बच्चों के मैसेज आ रहे थे, तो कहीं ना कहीं एसएससी को ये चीज़ समझ आई होगी और उन्होंने डेट को एक्सटेंड कर दिया। तो ये एक अपने आप में अच्छी चीज़ है, ठीक है। बाकी सिलेक्शन पोस्ट के एग्जाम के बारे में मैंने आपको पहले भी बताया कि इसकी एलिजिबिलिटी या बाकी सारी चीज़ें टाइम टू टाइम चेंज होती रहती है, कहीं पर वैकेंसी कैंसिल हो जाती है, तो इसे बस एक एग्जाम मान के आपको देना है। बाकी जो मेन कोर एग्जाम्स होते हैं आपके C G L, C H S L वगैरह, उन पर फोकस रखना है, ठीक है। तो सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। डिटेल एलिजिबिलिटी की excel file भी मैंने टेलीग्राम पर डाल दी, उसे किस तरीके से यूज करना है अपने लिए बेस्ट पोस्ट चुनने के लिए, वो भी बता दूंगा। तो स्टार्ट करते हैं, ठीक है। और ये एक हमारी जो सीरीज चल रही है जिसमें cgl 2023 की चैप्टर वाइज क्वेश्चंस मैं आपको प्रैक्टिस करा रहा हूँ कॉन्सेप्ट के साथ, इसमें लगभग सारी वीडियोज हो चुकी हैं, दो वीडियोज बची हुई हैं, एक सर्कल टॉपिक की और एक ट्रिग्नोमेट्री की, वो डल जाएंगी और इनकी पीडीएफ भी जल्दी आपको टेलीग्राम पर मैं दे दूंगा, ठीक है। साथ ही साथ जो एसएससी के नोटिस थे, एक बार सिलेक्शन पोस्ट का पहले वो दिखा देता हूँ, फिर DSSSB वैकेंसीज के बारे में बात करेंगे। लास्ट डेट जो रख दी गई है वो है 26 मार्च। पेमेंट आप 27 मार्च तक कर सकते हैं। फॉर्म भरते टाइम कोई दिक्कत हो गई, फोटो कट गई या कुछ और इशू आ गया, कैटेगरी गलत डाल दी या कुछ भी, तो ये सारा का सारा काम आपका चेंज हो जाएगा करेक्शन विंडो में, जिसके लिए आप पूरा अप्लाई कर चुके हो उस फॉर्म की बात कर रहा हूँ। कुछ लोगों को पेमेंट में इशू आ रही है कि पेमेंट कर दी लेकिन वो प्रोसेसिंग दिखा रहा है अभी भी या कुछ और आपके अकाउंट से पैसे कट गए, तो 2 से 3 दिन वेट कर लेना, वो अपने आप ही सॉर्ट आउट हो जाना चाहिए। वरना आप एसएससी को उनका जो हेल्पलाइन नंबर है उस पर कॉल करके और उन्हें रीजनल नेटवर्क पर उन्हें मेल करके हेडक्वार्टर में तो भी अपनी क्वेरी उन तक पहुँचा सकते हो, ठीक है। और जो पोस्ट की एलिजिबिलिटी चेंज हुई है एक बार वो देख लीजिए। जैसे कि हमारे पास यहाँ पे एक एस आर रीजन की पोस्ट है, ठीक है, S R one zero nine two four. इसके अंदर पहले एसेंशियल क्वालिफिकेशन लिखी थी, master degree in social work, sociology, psychology and disability studies from a recognised university. अगर हम अब बात करें तो इसमें master degree in social work और सोशियोलॉजी और psychology and disabilities studies from a recognised university, कुछ इस तरीके से लिख दिया, ठीक है। ऑल्दो मैं मानता हूँ आप में से काफ़ी सारे एस्पिरेंट्स होंगे जिन्हें एलिजिबिलिटी समझने में दिक्कत आ रही होगी और ये सबके साथ रहता है, ठीक है। आप मेरी अपनी जगह मेरी मुझको भी रख दोगे तो भी हो सकता है मेरे को भी समझने में दिक्कत हो, क्योंकि लैंग्वेज कुछ इस तरीके से रहती है। फिर भी आप अपने हिसाब से जो ठीक लगे वो देख सकते हैं, ठीक है। और ये कुछ और पोस्ट है जिनका चेंज हुआ है, तो टोटल 5 पोस्ट के एलिजिबिलिटी में थोड़ा बहुत उन्होंने चेंज करा है। बाकी सिलेक्शन पोस्ट से रिलेटेड ये वीडियोज हैं, 3 बनाई थी, एक कंप्लीट डिटेल्स वाली, एक डिटेल्ड वैकेंसीज की पीडीएफ मैंने शेयर करी थी, उसे किस तरीके से यूज करना है और साथ ही साथ और जो क्वेरी है कि बंदा कितनी पोस्ट पे अप्लाई कर सकता है एटसेट्रा एटसेट्रा, वो सारी क्वेरी सोल्व करी थी। और एक बार एक फॉर्म लाइव फिलअप आपको करके दिखा दिया था मैंने कि कैसे फॉर्म फिल करना है, और इसकी excel file मैंने आपको दे दी है टेलीग्राम पे, ठीक है। जिन लोगों ने अभी तक फिल नहीं किया है, अभी आपको पता चला इस पर्टिकुलर पोस्ट के बारे में, तो आप फिल कर सकते हैं। excel file में देखो क्या हो गया, जो एसएससी ने ऑफिस ऑफिशियल वेबसाइट पे जब नोटिस था उसके अंदर जो चीज़ डाली थी उसमें डिटेल्ड क्वालिफिकेशन नहीं थी, बस ये था टेंथ पास की जो है, ट्वेल्थ पास की है, ग्रेजुएशन एंड अबव है। लेकिन आप जब अप्लाई करने जाते हैं तो आपको डिटेल में पता चलता है कि इस पोस्ट की एलिजिबिलिटी है, इसकी है एंड ऑल that. तो मैंने एक excel file आपके लिए बना दी जिसमें डिटेल्ड एलिजिबिलिटी और अगर स्किल टेस्ट रिक्वायर्ड है तो येस होगा, वरना नो। अगर है स्किल टेस्ट तो डिटेल में स्किल टेस्ट की क्या क्वालिफिकेशन है वो सारी वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब इसके अंदर आपको कैसे सेलेक्ट करना है, सपोज करो आप एनआर रीजन दिल्ली में रहते हो, आपको दिल्ली से बाहर की जॉब देखनी भी नहीं है, आपको दिल्ली में जॉब करने का मन है, तो चांसेस होंगे कि आप एनआर रीजन की पोस्ट को फिल करेंगे। वैसे आप किसी भी रीजन की पोस्ट को फिल कर सकते हैं। तो इस पर गए, सिलेक्ट ऑल पे क्लिक करा, आप यहाँ पे एनआर सेलेक्ट कर लेंगे, ओके कर देंगे। तो अब आपके पास जो पोस्ट दिखेंगी सारी एनआर रीजन की आ गई। से आपने अभी ट्वेल्थ ही करी है, ग्रेजुएशन वाली पोस्ट के लिए आप एलिजिबल नहीं है, तो आप क्या करेंगे, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन पे जाएंगे, यहाँ पे ग्रेजुएशन एंड अबव को अनटिक कर देंगे, ठीक है, ओके कर देंगे। तो आपके पास यहाँ पे सिर्फ हायर सेकेंडरी और मैट्रिकुलेशन लेवल की पोस्ट आ जाएगी। अब इसमें से थोड़ा आपको फिल्टर करना पड़ेगा कि कुछ और स्पेसिफिक एसेंशियल क्वालिफिकेशन आपके पास है या नहीं है। जैसे ये वाली आ गई पोस्ट मैट्रिकुलेशन लेवल की, इसमें टेंथ पास और इक्विवेलेंट एलिजिबल है, तो आप यहाँ से देख सकते हैं, इसके लिए हर कोई अप्लाई कर सकता है। कुछ कुछ पोस्ट के अंदर डिप्लोमा, कुछ पोस्ट के अंदर आपका एक्सपीरियंस, कुछ पोस्ट में एक पर्टिकुलर सर्टिफिकेट, ऐसा कुछ हो सकता है, तो वो आपको इंडिविजुअली एक बार देखना पड़ेगा। मैंने एक पीडीएफ भी शेयर करी थी आप लोगों के साथ जिसमें जिन पोस्ट के लिए सभी लोग एलिजिबल थे वो बताई थी, तो वो भी आप चाहो तो देख सकते हो, ठीक है। अब मैं आगे बढ़ता हूँ। ये तो हो गया हमारा एसएससी से रिलेटेड अपडेट। अब हाँ, सिलेक्शन पोस्ट की डेट एक्सटेंड हुई है, इसका मतलब ये मत समझ लेना बिल्कुल भी कि सीपीओ की डेट एक्सटेंड कर देंगे, सीपीओ की जरूरी नहीं एक्सटेंड करें, ठीक है। और तब तक मेरे हिसाब से चीज़ें नॉर्मल हो जाएंगी, एसएससी अपनी जितनी भी प्रॉब्लम्स वेबसाइट वगैरह में आ रही है वो सारी सही कर लेगा, तो सीपीओ की डेट एक्सटेंड नहीं होगी। तो जिन लोगों ने फॉर्म भरना है एसएससी सीपीओ का फॉर्म भर दो, बहुत अच्छी वैकेंसीज है, अच्छी अपॉर्चुनिटी आप लोगों के पास, मन लगा के तैयारी करो, उसकी स्ट्रेटजी वीडियो भी डाली हुई है। चलो अब मैं आगे बात करता हूँ DSSSB का जो नोटिस निकला है, ठीक है, उन्नीस तारीख जो कि आज है, आज से आप फॉर्म फिल कर सकते हैं और नाइनटीन मार्च तक फॉर्म फिल कर पाएंगे, ठीक है, सॉरी सेवनटीन अप्रैल तक फॉर्म को फिल कर पाएंगे। ऑल्दो ये नोटिस तो पाँच मार्च को ही आ गया था, लेकिन क्योंकि आज से फॉर्म फिल किए जा रहे हैं तो मुझे लगा कि आज एक बार वीडियो में आपको बता देता हूँ। इसके अंदर जो टोटल वैकेंसीज है, इसमें जैसे सिलेक्शन पोस्ट के अंदर हमारे पास फोर एट्टी नाइन शायद डिफरेंट काइंड्स ऑफ वैकेंसीज थी, इसके अंदर भी ऐसा ही है कि हमारे पास total sixty four different kinds of vacancies हैं।
ठीक है, तो इसमें से आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा आप किस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं। लेकिन सिलेक्शन पोस्ट जितना मुश्किल प्रोसेस नहीं है, इसका कंपेरेटिवली आसान है। अगर हम देखें यहाँ पे तो one four double nine total vacancies है। इसके अंदर हर डिपार्टमेंट के अलग अलग है, तो आप उस हिसाब से देख सकते हैं कि कौन सी पोस्ट आपके लिए सुटेबल रहेगी और उसके पास एलिजिबिलिटी आपके पास है या नहीं है। ठीक, थोड़ा सा पीछे जाऊंगा मैं तो ट्वेंटी यहाँ पे है, बाकी यहाँ पे है। तो मैंने क्या करा, यहाँ पे वैसे मैं ऐसी सर्च करने लग गया कि जो ज़्यादा वैकेंसीज दिखे मुझे वो उठा ली। तो जैसे एक मैंने ये वाली उठा के देखी स्टेनोग्राफर, हो सकता है ये वाली का मेरे को पता नहीं, असिस्टेंट सैनिटरी इंस्पेक्टर, इसकी काफ़ी ज़्यादा वैकेंसीज है, तो इसकी क्वालिफिकेशन आप देख लेना, पीडीएफ में आपसे शेयर कर दूंगा। ऐसे केयर टेकर ये वाली उठा ली, तो ज़्यादा वैकेंसीज वाली मैंने उठा के देखा कि उसकी एलिजिबिलिटी देख लेते हैं क्या है। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है इनका पोस्ट कोड, क्योंकि जो ये पोस्ट कोड होता है इसी से आपको पता चलता है कि इसका एग्जामिनेशन में क्या पूछा जाएगा और बाकी सारी चीज़ें। ठीक है, तो जो नोटिफिकेशन की पीडीएफ होती है उसमें तो आप आगे पोस्ट कोड को सर्च करते हो। तो जैसे अगर केयर टेकर वाला मैंने पोस्ट कोड सर्च किया तो वहाँ पे पता चला कि ये एसेंशियल क्वालिफिकेशन है। इसमें क्या चाहिए कि बस आपका मैट्रिकुलेशन होना चाहिए, मतलब टेंथ पास होना चाहिए आपका। लेकिन यहाँ पे छः मंथ्स का प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस भी मांगा है केयर टेकर के तौर पे। ठीक है, तो ये हो गया, कुछ में एक्सपीरियंस मांग लेंगे। जैसे एक स्टेनोग्राफी वाली पोस्ट है, इसके अंदर कोई एक्सपीरियंस नहीं है, अगर आप टेंथ पास हो तो आप एलिजिबल हो। ठीक है, लेकिन इसके अंदर ऑब्वियसली बात है कि आप स्टेनोग्राफर का एग्जाम देने जा रहे हैं तो स्टेनोग्राफी आनी चाहिए, क्योंकि उसका स्किल टेस्ट भी कराया जाएगा। तो यहाँ पे वन एट्टी एट वैकेंसीज है, यहाँ पे मैथ्स मतलब अगर टेंथ पास हो तो आप एलिजिबल हो, लेकिन आपका स्किल टेस्ट एक कराया जाएगा जिसके अंदर डिक्टेशन होगी एट्टी वर्ड पर मिनट के हिसाब से। ठीक है, और इंग्लिश में भी एट्टी वर्ड पर मिनट के हिसाब से आपकी डिक्टेशन होगी, हिसाब से शॉर्ट हैंड में लिखना पड़ेगा, और जो उसका टाइपिंग करना होगा आपको उसकी स्पीड चाहिए फोर्टी वर्ड पर मिनट के हिसाब से इंग्लिश में, और हिंदी में वो thirty five per minute word per minute के हिसाब से टाइपिंग स्पीड चाहिए। ठीक है, डिक्टेशन ऐसे ही होगी अस्सी वर्ड पर मिनट के हिसाब से। ऐसी मल्टीपल पोस्ट यहाँ पे अवेलेबल है, आप एक एक बार सर्च करेंगे तो पता चल जाएगा। अगर आप एसएससी स्टेनो का एग्जामिनेशन देने वाले हैं, उसकी तैयारी कर रहे हैं, तो आप ये वाला फॉर्म भी फिल आउट कर सकते हैं आराम से। ठीक है, और ऐसी कुछ पोस्ट होंगी जिसमें स्किल टेस्ट भी नहीं होगा, एजुकेशन वो भी नहीं होगा, क्या कहते हैं, एक्सपीरियंस भी नहीं मांगेगा, एक पर्टिकुलर डिसिप्लिन में हो सकता है ग्रेजुएशन मांग ले या कुछ, तो आपको वहाँ पे फिल्टर करना पड़ेगा आपके हिसाब से कौन सी पोस्ट बेस्ट है और आप अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, पोस्ट टू पोस्ट चीज़ें वेरी करेंगी, और हो सकता है कि आपने मान लो संस्कृत से कर रखा है किसी और चीज़ से, तो हर तरीके की वैकेंसीज हैं। ठीक है, तो हो सकता है कि आपका कॉम्पिटिशन वहाँ पे उस पर्टिकुलर वैकेंसी के लिए बहुत कम हो और आप बहुत बेहतरीन परफॉर्म कर जाएं। एग्जाम में कुछ टेक्निकल जॉब्स होंगे तो उसमें हो सकता है टीयर वन में टेक्निकल भी पूछा जाए, वरना maths, English, GK, reasoning, Hindi और आपका English, maths, English, GK, reasoning, Hindi और कंप्यूटर, ये छह सब्जेक्ट मेजरली होते हैं कि जो पूछे जा सकते हैं मैक्सिमम पोस्ट के अंदर। ठीक है, तो वो सारी चीज़ें हम आपको कवर कराती हैं। तो एक ये हो गया आपका, तो आप देख लेना, एक बार पढ़ लेना, अपॉर्चुनिटी आपकी छूटनी नहीं चाहिए। जैसे कि मैंने बताया पोस्ट कोड, आप पोस्ट कोड ही दोबारा सर्च करोगे तो आपको दिख जाएगा। जैसे दो पोस्ट कोड हैं जिसके अंदर सेम एग्जाम पैटर्न लिखा हुआ है टीयर वन के लिए। 200 नंबर का पेपर होगा, आपका दो घंटे मिलेंगे। अब इसमें क्या है, जैसे जनरल अवेयरनेस के पैंतीस नंबर का होगा, दो सौ ही क्वेश्चन है तो पैंतीस क्वेश्चन जनरल अवेयरनेस के हो गए, रीजनिंग के पैंतीस क्वेश्चन हो गए, मैथ्स के पैंतीस क्वेश्चन हो गए, इंग्लिश के पैंतीस क्वेश्चन हो गए, ठीक है, हिंदी के पैंतीस क्वेश्चन हो गए और पच्चीस क्वेश्चन आपके कंप्यूटर के हो गए। तो ये आपका एग्जाम का पैटर्न हो गया, इसी के बेसिस पर आपकी मेरिट बन जाएगी। क्या ये चीज़ सिंपल हुई? तो एसएससी एग्जाम्स की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो डी ट्रिपल एस बी के एग्जाम्स आप भर सकते हैं। अगर आप दिल्ली के आसपास के एरिया में रहते हैं, आप दूर भी रहते हैं तो भी दिल्ली अगर आपको जॉब करनी है तो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी आप लोगों के लिए रहती है, ठीक है। ओबीसी कैटेगरी पे थोड़ी सी लिमिटेशन ये होती है कि आपके पास ओबीसी दिल्ली का होना चाहिए, ऐसा कुछ होता है नोटिफिकेशन, एक बार अच्छे से रीड करेंगे तो सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। बाकी S C S T other regions का भी आपका दिल्ली में मान्य होता है, तो उस कैटेगरी से आप अप्लाई कर पाते हैं। कंप्लीट तैयारी के लिए चाहे आप एसएससी एग्जाम्स की कर रहे हो, चाहे उसमें सीजीएल, स्टेनो, जीडी कोई भी एग्जामिनेशन हो, चाहे आप डी ट्रिपल एस बी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि उसमें भी यही सब्जेक्ट है, उसमें हिंदी और आपका क्या कहते हैं कंप्यूटर सेक्शन ज़्यादा पूछा जाता है, और कंप्यूटर तो अब तो सी एस एस सी में भी टीयर टू में पूछा जाता है। और दूसरी चीज़, कई बार स्टेनोग्राफी का एग्जाम दे रहे हैं तो उसमें स्टेनोग्राफी आपको आनी चाहिए। वो सारी की सारी चीज़ें हमने ऑफिसर बैच के अंदर डाली हुई हैं, जिससे कि आप एक कोर्स के साथ सभी एसएससी एग्जाम्स की तैयारी के साथ साथ अगर डी ट्रिपल एस भी दे रहे हैं, स्टेट एग्जाम दे रहे हैं, वो भी आपके कवर हो जाए। क्वेश्चन को क्वेश्चंस वही रहते हैं। अगर आपने एसएससी की तैयारी करी है, जैसे आपने एसएससी के लिए मैथ्स पढ़ लिया तो आपको भी पता है कि आप डी ट्रिपल एस बी का मैथ्स के सारे क्वेश्चंस खुद से अपने आप कर पाते हैं, या फिर कोई और एग्जामिनेशन उसके सारे क्वेश्चंस खुद से कर पाते हैं। तो कंसेप्ट वही रहते हैं, चीज़ें ज़्यादा नहीं बदलती हैं, ठीक है। तो एक प्लान के साथ आप कंप्लीट प्रिपरेशन अपने एसएससी एग्जाम्स की या डी ट्रिपल एस बी एग्जाम्स की कर सकते हैं। तो ऑफिसर बैच आप ले सकते हैं, जिसमें काफ़ी अच्छी अप्रोचेस के साथ हमने सारी चीज़ों को कवर किया है। कोशिश की आपका कम से कम टाइम लगे तो हर तरह की पीडीएफ आप लोगों को प्रोवाइड करने की भी कोशिश करिए, जिससे नोट बनाने में भी आसान रहे। जीके में कई क्लासेस की ई बुक्स आपको दे रखी है, सीधा सीधा प्रिंट निकाल, नोट्स बनाने का टाइम बचेगा एंड ऑल डेट। बाकी सारी चीज़ें आप देख सकते हैं और इंडिविजुअल सब्जेक्ट्स के कोर्सेज भी आप लोगों के लिए अवेलेबल रहते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, आपसे यहीं विदा लूँगा। जल्दी मिलेंगे नई वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, have a nice day and जय हिंद।